स्वागत है आप सभी का, मैं अनुज कुमार। दोस्तों, यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि मैं मॉपअप राउंड के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी आप सभी को देने वाला हूं, जो कि आप सभी के माइंड में एक गलतफहमी बैठ गया है मॉपअप राउंड को लेकर, और इसको लेकर अगर ये आगे कंटिन्यू गलतफहमी रहता है तो आपके पढ़ाई पर भी इंपैक्ट डाल सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं फ्रेंड। अगर आप सभी को counselling के रिलेटेड किसी प्रकार का अपडेट चाहिए तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले। प्रत्येक स्टेट्स की counselling के बारे में आप सभी को इंपॉर्टेंट जितने भी counselling है आप सभी को इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगे। तो शुरू करते हैं फ्रेंड। सबसे पहले आप सभी को बता दूं मॉपअप राउंड है क्या। फ्रेंड, किसी भी स्टेट्स का या 15% जो counselling होता है वो लास्ट राउंड को मॉपअप राउंड बोलते हैं। और बहुत सारे स्टूडेंट मुझसे क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि भैया बताने के लिए क्या 250, 200 अगर जनरल ओबीसी कैटेगरी के आप हैं तो क्या इतने मार्क्स पे मॉपअप राउंड तक MBBS कॉलेज मिल सकता है या नहीं मिल सकता है। तो फ्रेंड, मैं आप सभी को बता दूं, अगर आप जनरल और ओबीसी कैटेगरी के हैं तो 200 या 250 पे आप सभी को कॉलेज मिलना बेहद मुश्किल है, 90% मुश्किल है। और आप सभी के माइंड में ये भी क्वेश्चन है कि क्या मॉपअप राउंड के लिए क्या हम एक स्टेट्स के हैं, क्या मॉपअप राउंड में क्या कभी भी 85% के लिए दूसरे स्टेट्स के लिए हम फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं? तो बिल्कुल नहीं कर सकते हैं आप। मॉपअप राउंड का मतलब होता है कि आप जिस स्टेट्स के हैं उसी स्टेट्स के कॉलेज के लिए आप मॉपअप राउंड में एलिजिबल हैं। हाँ, अगर आप प्राइवेट कॉलेज में counselling कराना चाहते हैं तो मॉपअप राउंड में आप किसी दूसरे स्टेट्स में भी फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। मतलब अगर कोई सपोज आप उत्तर प्रदेश के हैं, कोई राजस्थान के स्टूडेंट्स हैं, तो राजस्थान का स्टूडेंट्स जो है वो उत्तर प्रदेश में मॉपअप राउंड में अप्लाई कर सकता है ओनली प्राइवेट कॉलेज में। गवर्नमेंट कॉलेज के लिए आप एलिजिबल नहीं हैं। जिस स्टेट्स के हैं उसी स्टेट में आप mop up round government MBBS college के लिए एलिजिबल हैं। अगर क्वेश्चन दूसरे स्टेट का बात करते हैं तो ओनली प्राइवेट medical medical college के लिए एलिजिबल है। ठीक है, तो मॉपअप राउंड जो पहले था, आज से तकरीबन चार साल पाँच साल छः साल पहले, बहुत मतलब पहले का बात कर रहा हूँ, मॉपअप राउंड किसी को नहीं पता था। और मॉपअप राउंड में ऐसा भी हुआ, आप सबको अंदाजा नहीं होगा, ऐसा भी हुआ है कि एमबीबीएस में सिलेक्शन 500 पे हुआ है और मॉपअप राउंड में 350 पे MBBS कॉलेज स्टूडेंट्स को अलॉटमेंट कर दिया गया है, क्योंकि स्टूडेंट्स को नहीं पता था। वो at a time of admission जहाँ पे counselling होता था वहाँ पे जो टाइम से पहुँच गया, बहुत सारे स्टूडेंट नहीं पहुँचे, जो पहुँच गया उसको एडमिशन मिल जाते थे। ये बहुत पहले की बात कर रहा हूँ जिसको नहीं पता था। आज के डेट में सभी स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा सीरियस हो चुके हैं और जिसका जिसका मार्क्स जेन्युइन है उसी को कॉलेज अलॉटमेंट किया जा रहा है। ऐसा मत सोचें कि जिस स्टेट्स में 550 कट ऑफ जा रहा है और उस स्टेट्स में three hundred, three hundred, three, fifty पे अलॉटमेंट कर दिया जाएगा, नहीं किया जाएगा। मॉपअप राउंड अब आप समझे कि जैसे first round counselling, second round counselling, वैसे ही मॉपअप राउंड counselling आप सभी को प्रोसेस से होगा। ऐसे नहीं होगा कि आप counselling में अब पहुंच गए और आप पहुंचे और आपको अलॉटमेंट कर दिया जाएगा, बाकी अगर स्टूडेंट नहीं पहुंचे तो ऐसा नहीं किया जाएगा। सभी अब प्रोसेस से काम हो रहा है। पहले जो होता था वो सभी खत्म हो गया, अब ऐसा नहीं होगा। आप सभी के जो माइंड में था 250, 200, ये नहीं है फ्रेंड। ये गलतफहमी अगर पालेंगे तो आप 4 महीने वेट करते रह जाएंगे और आपका नंबर नहीं आएगा। अगर आपका 250 मार्क्स है, ती-, 300 मार्क्स है, बेहद है कि अगर आपका 200-300 मार्क्स है, इसी के अराउंड मार्क्स है, तो मैं बस आपको सजेस्ट यही करूंगा, चाहे आप किसी भी कैटेगरी के हों, जनरल ओबीसी के लिए मैं बेसिकली बात कर रहा हूं, तो आप तैयारी में जुट जाएं। आपका सिलेक्शन इस बार होना मुश्किल है। ऐसा नहीं कहता कि आप नामुमकिन है, आप ट्राई करके अगले साल ले सकते हैं, क्योंकि मैंने उस, उस स्टूडेंट्स को देखा है जिसका 200 मार्क्स आया है और नेक्स्ट अटेम्प्ट, अटेम्प्ट में उसका 500, 550 मार्क्स आया है। तो ऐसा ना सोचे कि आप नहीं कर सकते, आप बिल्कुल कर सकते हैं। लेकिन मैं ये जरूरी मैं समझा आप सभी को बताने के लिए, ताकि आप सभी के जो गलत फहमियां हैं वो दूर हो जाए, क्योंकि अब सभी बाई प्रोसेस हो रहा है, ठीक है। तो अभी मैंने आप सभी को क्लियर कर दिया कि मॉपअप राउंड आप दूसरे स्टेट में सिर्फ प्राइवेट कॉलेज के लिए एलिजिबल है। हाँ, मॉपअप राउंड 15% में भी होता है, लेकिन वो भी प्रोसेस से होता है। अभी मैं आप सभी को जानकारी दे दूं, सेकेंड राउंड से पिछले साल सेकेंड राउंड और मॉपअप राउंड में अगर डिफरेंस देखें तो only one five to ten marks है। मैं बहुत सारे स्टूडेंट्स, अ, स्टेट्स में देख सका हूँ 5 टू 10 मार्क्स का डिफरेंस है। ऐसा नहीं है कि 100 मार्क्स और 50 मार्क्स का डिफरेंस है, ऐसा नहीं है। अब आपको समझ में आ गया होगा मॉपअप राउंड का मतलब होता है सबसे लास्ट राउंड होता है, लेकिन उसमें भी ऐसा नहीं है कि कट ऑफ बहुत कम चला जाएगा, नहीं जाता है। जो सेकेंड राउंड है उससे 5 और 10 मार्क्स ही डिफरेंस रहता है। I hope आप सभी को ये बात समझ में आ गई होगी। तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि आप सभी को पता है कि मैं एक एक अपडेट्स ऑथेंटिक आप सभी को बताता हूं, ताकि आप सभी गलत इंफॉर्मेशन कलेक्ट कहीं दूसरे जगह से ना कर लें, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching video.